प्यारे दोस्तों, आप सबका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। पूरे खुशी के साथ, पूरे आनंद के साथ आज यह वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं दोस्तों। इसमें एक छोटी सी कहानी है और इस कहानी के गर्भ में एक बहुत बड़ा अर्थ भी छुपा है। और हो सकता है ये कहानी आप जीवन में पहली बार ही सुन रहे हो, इसलिए पूरे भाव से इस कहानी का आनंद लीजिएगा। बड़ी फुर्सत में ये वीडियो देखेगा दोस्तों। बात यह है कि एक गांव में एक कुम्हार रहा करता था। उसके बनाए हुए घड़े और मिट्टी के बर्तन अद्भुत कलाकृति के नमूने होते थे। दूर गांव से, दूर नगरों से, दूर शहरों से लोग आते और उसके बनाए हुए बर्तन खरीद के लेके जाते हैं। वहां के स्थानिक लोग तो उसे मिट्टी का जादूगर भी कहते थे। बचपन से ही वो घड़े बनाता था और बनाते बनाते उसकी उंगलियां ऐसी सद गई थी कि उसे भी नहीं पता होता था कि वो कौन सी कलाकृति को जन्म देने वाला है। एक दिन ऐसा हुआ कि उस नगर के राजा ने उसे न्योता दिया कि आप राजमहल पधारे। कुम्हार तो बड़ा डरते डरते राजमहल पहुंचा और शाम को राजा ने उसके लिए भोज का आयोजन किया था। राजा और कुम्हार ने साथ में भोजन किया और राजा ने फिर कहा कि देखो प्यारे कुम्हार, मेरे बेटे की अमुक तारीख को शादी होने वाली है और मैं ये चाहता हूं कि तुम्हारे हाथ से बनाए हुए कुछ बर्तन और घड़े उसे भेंट स्वरूप उसके ससुराल के लिए दूं। लेकिन शर्त यह है कि ऐसे बर्तन और घड़े आपने अपनी जिंदगी में इसके पहले नहीं बनाए होंगे, तो वही मैं स्वीकार भी करूंगा और तुम्हें इस चीज के मुंह मांगे दाम भी मिलेंगे। कुम्हार तो बड़ा खुश हुआ। उसने कहा कि वाह, कुछ महीने कुछ सालों का गुजारा आराम से मौज में भी हो जाएगा। रात को वो सो ना सका। सुबह उठते से ही उसने बर्तन बनाना शुरू कर दिए। एक से एक नायाब वो बर्तन बनाता और सूखने रख देता। जब दोपहर हो गई तो वो आखिरी का एक घड़ा बना रहा था और वो घड़ा बन भी चुका था, बस उसे थोड़ी देर और उसमें कारीगरी करनी थी। तो अचानक उस कुम्हार को याद आया कि आज वो सुबह सुबह खेत तो गया ही नहीं है और खेतों में उसकी जो गैयाएं थी वो सुबह से भूखी होगी, उन्हें तो वो चारा देना ही भूल गया था।
उसने एक युक्ति लड़ाई कि चाक को जिस पे मिट्टी के बर्तन बनते हैं, उसने इतने जोरदार तरीके से घुमाया कि उसने अंदाज़ा लगा लिया कि ये चाक नब्बे बार घूमेगा और उसने मिट्टी को ऐसा आकार दे दिया था कि नब्बे बार घूमने पे ये जो घड़ा है वो क्या आकार ले लेगा और बड़ा ही नायाब कलाकृति भी बन जाएगी। और इतना करके वो अपने खेत गैया को चारा देने चला गया। चाक घूमता रहा। थोड़ी देर बाद घूमने पे चाक ने ये सोचा कि मेरा मालिक तो चला गया है, अब ये बर्तन बनाने की जो ज़िम्मेदारी है, ये घड़ा बनाने की जो ज़िम्मेदारी है, ये तो मेरे कंधे पे आ चुकी है। और चाक ने अपने मन मर्ज़ी से घूमना शुरू कर दिया। जब कुम्हार चारा दे के वापस आया तो वो अपना सर पीटता रह गया कि जो घड़ा था उसने विकृत आकृति ले ली थी। दोस्तों, कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। इस कहानी का, इस कहानी में जो अर्थ छुपा है उस पे खूब ध्यान करिएगा, खूब ध्यान करिएगा। बड़े ही जीवन के रहस्य इस कहानी के माध्यम से आपको मिल सकते हैं। इस उम्मीद के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।